haryana के खनौरी बॉर्डर पर एक बार फिर आंदोलन के लिए किसानों की भीड़ जुटने लगी तो इस पर haryana में BJP के प्रदेश सचिव कैप्टन भूपेंद्र ने कहा कि इस बार haryana के किसान किसी आंदोलन में शामिल नहीं होंगे, क्योंकि haryana के किसानों की फसलों की एमएसपी की मांग पहले ही पूरी हो चुकी है। हिसार में कैप्टन भूपेंद्र से खास बातचीत की है टोटल न्यूज के associate editor doctor Mahesh Kumar ने।
haryana के खनौरी बॉर्डर पर एक बार फिर से किसान आंदोलन की आहट सुनाई देने लगी है। देश भर के तमाम किसान संगठन अब एकजुटता के साथ इस आंदोलन में एक बार फिर से कूदने की तैयारी में है और इसी पर बातचीत के लिए haryana में भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश सचिव कैप्टन भूपेंद्र इस वक्त हमारे साथ बने हुए हैं। कैप्टन भूपेंद्र, हमने देखा कि तेरह महीनों का किसान आंदोलन और किस तरीके से मुश्किल हालात का सामना पूरी दिल्ली को करना पड़ा और एक विपरीत परिस्थितियां जो हैं पूरे दिल्ली और आसपास के क्षेत्र में देखने को मिली। haryana की नायब सरकार की मुश्किलें एक बार फिर से बढ़ सकती हैं क्योंकि खनौरी बॉर्डर पर पूरे पंजाब के किसान, haryana के किसान एक बार फिर से एकजुट होकर आंदोलन खड़ा करने की तैयारी में हैं। तो ऐसे में आगे का वक्त और मुश्किल आपके लिए हो सकता है।
बिल्कुल भी नहीं। अब सभी लोग जिसके अंदर किसान समाज के लोग भी इंक्लूडेड हैं, वो भी अब इस खेल को समझ गए हैं। पीछे बहुत लोगों को गुमराह कर दिया गया था, परंतु अब पिछले साल दो साल के अंदर जिस प्रकार के हालात हुए और अभी जिस प्रकार से बहुत बड़े जन समर्थन के साथ भारतीय जनता पार्टी की सरकार वापस haryana के अंदर आ गई है, इससे बिल्कुल स्पष्ट हो गया है कि किसान वर्ग बहुत बड़ी संख्या के अंदर भारतीय जनता पार्टी के साथ है। दूसरी बात ये आती है कि मैं किसान भाइयों को भी ये ध्यान दिलाना चाहता हूँ कि अब तो नायब सैनी जी ने बिल्कुल जो विधानसभा है उसके कक्ष के अंदर खड़े होके सबके सामने ये ऐलान किया है कि haryana के अंदर एक एक दाना, एक एक बीज उसको एमएसपी के ऊपर खरीद लिया जाएगा। और पीछे भी जो पूरे देश में जितना एमएसपी फसलों के ऊपर लागू नहीं है, उससे भी ज़्यादा haryana आज नंबर वन प्रदेश है पूरे देश के अंदर कि हर जो फसल है उसको एमएसपी के ऊपर खरीदा जाता है। ये सारी चीज़, ये सारे षड्यंत्र को किसान वर्ग भी समझ गया है। और दो चार जो भूले भटके किसान भाई हैं उनसे भी मेरी अपील है कि अगर उसके बाद भी आपके मन में किसी प्रकार का कोई सवाल है, कोई आप लोगों की मांग है, तो कबीर कुटीर सीएम साहब का आवास 24 घंटे खुला है। नायब सैनी जी जो हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री जी हैं, वो इस चीज़ के लिए विशेष रूप से जाने गए हैं कि जब से वो पावर में आए हैं, रात के दो-दो बजे तक भी वो लोगों से मिलते हैं। तो किसी के दिल में या दिमाग में कोई संशय हो, किसी प्रकार की कोई दिक्कत हो, परेशानी हो, विशेषकर किसान वर्ग को, तो वो वहाँ जाके उनसे मिले, अपनी दरखास्त दे और तुरंत ही उसका निवारा निपटारा किया जाएगा। और ये बहुत बड़ी चीज़ है, इसी की वजह से आज ये जितना मर्जी कोशिश कर लें, ये सफल नहीं हो पाएंगे।
चलिए
अंतिम बात एक और मैं कहना चाहूँगा कि किसान वर्गों को इस सारे षड्यंत्र को समझ के पंजाब के हमारे भाइयों से एसवाईएल के पानी की मांग जरूर करनी चाहिए। वो हमारे साथ, हरियाणा वासियों के साथ बहुत बड़ा एक अन्याय हो रखा है। क्यों नहीं अब हमारे को उनसे जाके आग्रह करना चाहिए, भाई अब आप हमारा साथ इस एसवाईएल का जो पानी है इसको देने में भी करें।
तो कैप्टन भूपेंद्र, हम क्या ये यकीन रखें कि इस बार सड़कें, हाईवेज खोदने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इस बार कंटीली तारें और वाटर कैनन्स की जरूरत नहीं पड़ेगी, लाठियां भाजने की जरूरत नहीं पड़ेगी?
सरकार बिल्कुल भी इस चीज़ के पक्ष में नहीं है, बिल्कुल भी नहीं चाहती है, परंतु ये सारा का सारा खेल तब होता है जब लॉ एंड ऑर्डर की दिक्कत आती है, लॉ एंड ऑर्डर की परेशानी होती है। मुझे नहीं लगता इस बार इस प्रकार की कोई दिक्कत परेशानी आएगी, क्योंकि लोग इस संख्या में जुड़ेंगे ही नहीं।
चलिए, साफ तौर से भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश सचिव कैप्टन भूपेंद्र ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि एमएसपी पर फसलों की खरीद की मांग किसानों की तरफ से सामने रखी गई थी और हरियाणा प्रदेश की सरकार ये मांग पहले से मान चुकी है। तो ऐसे में यहाँ हरियाणा के किसानों का इस आंदोलन में शामिल होने की जो संभावनाएं हैं वो ना के बराबर उन्हें नजर आ रही हैं। और दो टूक ये कह रहे हैं कि इस बार सड़कें खोदने की किसी भी तरह के बल प्रयोग की जरूरत इस बार किसानों के खिलाफ नहीं पड़ने वाली है, क्योंकि हरियाणा का किसान ऐसे किसी भी आंदोलन में शामिल नहीं होगा। सहयोगी कमल के साथ doctor Mahesh Kumar, total news, Hisar.